हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे tata motors पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में कंटिन्यू गिरावट आपको देखने को मिल रही है, रीजंस क्या हैं और आने वाले टाइम में क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रहेंगे, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ पे साथ ही में एक comment भी करना कि कितने प्राइस पे कितनी क्वांटिटी आपने अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखी है। बात करते हैं अपनी पिछली वीडियो की। यहाँ पे मैंने आपको लेवल शेयर किए थे कि 920 से ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा और यहाँ से सपोर्ट लिया था और फिर हमारी जो ट्रेंड लाइन है ये कंटिन्यू रेजिस्टेंस का काम कर रही है। ये ट्रेंड लाइन मैंने इस कैंडल के बॉटम से मिला के और तब ये ड्रॉ कर रखी है और पैरेलल लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर रखी है। तो यहाँ से ही ये स्टॉक रेजिस्टेंस का यहाँ पे ये काम कर रही है, ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है। अब लेवल मैं आपको बता देती हूँ, सपोर्ट वही रहेगा हमारा 920 का और साथ ही में अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो ये हमारी ट्रेंड लाइन रहेगी, कितने के करीब रहेगी ये, ये रहेगी 975 के आसपास की। अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट दे के यहाँ क्लोजिंग देता है तो पहला टारगेट रहेगा 1005 का, सेकंड टारगेट रहेगा 1064 का। ठीक है, ये टारगेट हमारे आने वाले टाइम में हिट होते हुए नज़र आ सकते हैं। लेकिन अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो 920 के आसपास आप बाइंग कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स, फ्रेश बाइंग से पहले एक बार आप 4 जून का वेट कर लीजिए, जैसे ही नतीजे आते हैं तो आपको पता चल जाएगा मार्केट किधर की साइड मूव करेगा। अगर सेम गवर्नमेंट रही तो भाई पॉजिटिव माहौल देखने को मिलेगा, अदरवाइज गिरावट आपको देखने को मिलेगी अगर गवर्नमेंट चेंज होती है तो। तो हर स्टॉक पे आपको इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर इसका ब्रेकडाउन करता है 920 का तो ये 826 तक जाता हुआ नजर आएगा। अगर ये 826 तक जाता नजर आया तो भाई एक तरीके से आप खुशखबरी कह सकते हो। अब कहोगे कि हमारा लॉस हो रहा है, आपको खुशखबरी लग रही है, नहीं भाई, अगर जिसने 1064 के आसपास बाई कर रखा और उसको 826 की वही चीज़ मिल रही है तो फ़ायदा ही है, क्योंकि देखो टाटा की कंपनी है, टेंशन फ्री रहो भाई। इसमें अगर गिरावट आपको देखने को मिलती है तो एक अपॉर्चुनिटी है कि भाई अच्छे से बाई करो और अच्छे रिटर्न के लिए तैयार हो जाओ। तो ये तो मेरी एनालाइज है, आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में comment करके ज़रूर बताना। और मैं आपको बता दूं, स्टॉक की जो पी ई रेशियो है ना 9 की है, जिसमें कि इंडस्ट्री पी ई 22 की है। अभी भी कंपनी के ग्रो होने के चांस काफ़ी हैं और मार्केट में गिरावट आपको देखने को मिली तो हद से ज़्यादा गिरावट स्टॉक में देखने को नहीं मिलेगी। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।